हेलो दोस्तों, आज की इस video में मैं बात करने वाला हूं कि आप कुछ इस तरीके का Subscribe Animation अपने video में कैसे ऐड कर पाएंगे। और दोस्तों, अगर आप कुछ इस तरीके का एनिमेशन अगर अपने video में ऐड करते हैं तो आपका जो video है बहुत ही ज्यादा प्रोफेशनल लगता है। और आपको ऐसा एनिमेशन video ऐड भी करना चाहिए, सोशल मीडिया का एनिमेशन video ऐड करना चाहिए, लाइक बटन का एनिमेशन video ऐड करना चाहिए, subscribe button का भी ऐड करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप नहीं जानते हैं कि इस एनिमेशन video को क्रिएट कैसे करना अपने यूट्यूब चैनल के लिए और यूज कैसे करना अपने video में, तो दोस्तों आप इस video को शुरू से लेकर अंत तक पूरे ध्यान से देखते रहिए, क्योंकि दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फोन के थ्रू ऐसा एनिमेशन video कैसे क्रिएट कर पाएंगे और अपने video में आप कैसे यूज कर पाएंगे। तो अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो आप इस video को बिना स्किप किए हुए देखते रहिए। और अगर आपको video पसंद आती है तो आपको video को लाइक करना है और साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आपको ऑल पे सेलेक्ट करना है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल, आप देख रहे हैं the smart series YouTube channel. तो चलिए फिर से कुछ नया ट्राई करते हैं। तो दोस्तों, एनिमेशन video को क्रिएट करने के लिए आपके पास kinemaster एप्लीकेशन का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके पास kinemaster का मोड वर्जन एप्लीकेशन नहीं है तो आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं इस kinemaster एप्लीकेशन को। तो दोस्तों, जैसा आप इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, आपको इसको ओपन करना है और ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको प्लस का आइकन मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे सिक्सटीन इंटू नाइन का एक्सपेक्ट रेशियो मिलता है, इसको सेलेक्ट कर लेना है। और दोस्तों, जैसा आप इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों, आपको video के डिस्क्रिप्शन में आपको चार एनिमेशन video मिलेगा, आपको चारों को डाउनलोड कर लेना है और जो भी आपको अच्छा लगता है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं यहाँ से कोई भी एक यूज़ कर लेता हूँ और उसी को मैं क्रिएट करके बताऊंगा और सेम प्रोसेस को आप फॉलो करके आप अपने चैनल के लिए भी एनिमेशन video क्रिएट कर पाएंगे। तो दोस्तों, मैं यहाँ से कोई भी एक एनिमेशन video को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे एक एनिमेशन video को सेलेक्ट कर लिया है। मैं यहाँ पे आप लोग को सबसे पहले प्ले करके दिखा देता हूँ कि ये कौन सा video है। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एनिमेशन video कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे आपको अपने चैनल का लोगो और अपने चैनल का नाम लिखना है। कैसे दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने चैनल का लोगो एंटर करना है, यानी ऐड कर लेना है। आपको ऐड कैसे करना है, आपको यहाँ पे लेयर का जो ऑप्शन मिल जाता है आपको उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों मीडिया का ऑप्शन मिलता है, आपको उस पर क्लिक करना है और जहाँ पे भी आपके चैनल का लोगो होगा वहाँ से आपको ऐड कर लेना है। तो दोस्तों, मैं यहाँ से अपने चैनल का लोगो ऐड कर लेता हूँ। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये रहा मेरा यूट्यूब चैनल का लोगो। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा इधर स्क्रॉल करना है और इसको आपको एडजस्ट कर लेना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जितना बड़ा यहाँ पे आपको बॉर्डर लाइन मिल रहा है व्हाइट कलर का, आपको उतना ही रखना है और इस तरीके से आपको एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इसको खींच के लंबा कर लेना है। जितना बड़ा यहाँ पे स्क्रीन, ये green Screen video, उतना लंबा आपको कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपने चैनल का नाम एंटर करना है। कैसे दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। फिर से आपको लेयर के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपने यूट्यूब चैनल का नाम एंटर कर लेना है। तो मैं यहाँ से the smart series enter कर लेता हूँ।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने YouTube channel का नाम एंटर किया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे टेक्स्ट ऐड हो जाता है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले कलर सेलेक्ट करना है। कलर कैसे सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारा कलर मिल जाता है। तो मैं यहाँ से ब्लैक सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फ़ॉन्ट चेंज करना है। अगर आपको पता नहीं है कि फ़ॉन्ट कैसे चेंज करना है तो यहाँ पे आपको फ़ॉन्ट का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ से रोबोट ब्लैक को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे आपको कॉर्नर में टिक करने के लिए बोल रहा है तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे फॉन्ट भी सेलेक्ट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से इसको सेट कर लेना है। तो मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ और यहाँ पे सेट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको टेक्स्ट को भी वीडियो के बराबर कर लेना है। अगर यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा छोटा हो जाता है तो आपको एडजस्ट कर लेना है। यहाँ से मैं इधर से भी थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं फिट हो चुका है। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पे मैं अगर इस वीडियो को प्ले करके दिखाऊंगा तो दोस्तों यहाँ पे परफेक्ट नहीं है, ये यहाँ पे पूरा वीडियो अभी कंप्लीट नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पे वीडियो को प्ले करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आधा अधूरा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इन एनिमेशन और आउट एनिमेशन आपको ऐड करना पड़ेगा। कैसे दोस्तों वो भी मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने चैनल का जो लोगो मिलता है आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इन एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है, आपको उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको स्लाइड अप का ऑप्शन मिलता है, आपको उस पर क्लिक कर देना है और कॉर्नर में आपको टिक करने के लिए बोल रहा है तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको अपने यूट्यूब चैनल के लोगो पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आउट एनिमेशन का ऑप्शन मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप पर आपको स्लाइड डाउन का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है और इसका जो टाइम है आपको 1.5 सेकेंड रखना है। आप यहाँ पे देख लीजिए, पूरे ध्यान से वीडियो को देखिएगा तभी आपको पूरे वीडियो अच्छे से समझ में आ पाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके चैनल का यहाँ पे एनिमेशन ऐड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको टेक्स्ट में एनिमेशन ऐड करना है तो आपको टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है और इन एनिमेशन का ऑप्शन मिलता है, आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे भी आपको स्लाइड अप का जो ऑप्शन मिलता है उसी को सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से स्लाइड अप का ऑप्शन है इसको मैं टिक करता हूँ। उसके बाद दोस्तों एक बार बैक आना है और फिर से आपको टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आउट एनिमेशन का ऑप्शन मिल रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको आउट एनिमेशन में स्लाइड डाउन का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है और इसको भी 1.5 सेकेंड आपको यहाँ पे टाइम रख लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक बार बैक आ जाना है। तो दोस्तों अगर मैं यहाँ पे इस वीडियो को अब प्ले करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो वीडियो है यहाँ पे बहुत ही परफेक्ट तरीके से यहाँ पे क्रिएट हो जाता है। और दोस्तों अगर आपको लगता है कि यहाँ पे आउट एनिमेशन या फिर इन एनिमेशन यहाँ पे फिट नहीं हो रहा है वीडियो के हिसाब से, तो आपको वहाँ जो टाइम मिलता है उसको आप थोड़ा सा बढ़ा घटा सकते हैं, जिससे आपका आउट एनिमेशन और इन एनिमेशन होता है वो फिट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों इसको एक्सपोर्ट कर लेना है। अगर आपको पता नहीं है कि इसको एक्सपोर्ट कैसे करना है तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक एरो मिल जाता है कॉर्नर में, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इसको आपको फुल एच डी 1080p पे सेलेक्ट करना है और नीचे आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है, आपको उस पर क्लिक करना है।
और ये जो video है आपके फ़ोन में सेव हो जाएगा। तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इसको आप कैसे यूज़ कर पाएंगे अपने video में। तो दोस्तों अगर मैं एक न्यू video को सेलेक्ट कर लेता हूँ तो प्लस के आइकन पे क्लिक करके मैं video को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक video को सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना, आपको जहाँ भी वो जो animation आपने क्रिएट किया वो जहाँ भी आप ऐड करना चाहते हैं वहाँ पे आपको video को ले जाना है और पोज कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको लेयर का ऑप्शन मिलता है, आपको उस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आपको मीडिया का ऑप्शन मिल रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट का एक ऑप्शन मिल जाता है, आपको उस पर क्लिक करना है। और जो video आपने अभी एक्सपोर्ट किया था वो यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे video आ चुका है, तो मैं इसको ऐड कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो video है यहाँ पे ऐड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक बार आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक क्रोमा की का ऑप्शन मिल जाता है, आपको इस पर टिक करना है। और यहाँ पे आपको एनेबल का ऑप्शन मिल रहा है, इसको एनेबल कर देना है। तो दोस्तों जैसा आप इसको एनेबल करते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो video है यहाँ पे ट्रांसपेरेंट हो जाता है। उसके बाद दोस्तों इसको आपको थोड़ा सा छोटा कर लेना है, आप उसके बाद आप इस तरीके से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोग को प्ले करके भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों जैसे आप बोलेंगे कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आप इसको ऐड कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे प्ले करके भी दिखा दे रहा हूँ, आप यहाँ पे पूरे ध्यान से इस video को देख लीजिए।
है। लेकिन दोस्तों आज की इस video में मैं आप लोगों को एक ऐसे ट्रिक के बारे में बताऊंगा। एक
तो दोस्तों आपने देखा कुछ इस तरीके से आप सब्सक्राइब वाला animation video खुद से क्रिएट कर सकते हैं और वो भी अपने फ़ोन से। तो दोस्तों अगर आप, ए, सोशल मीडिया का भी animation video create करना चाहते हैं तो दोस्तों आप नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। जैसा कि दोस्तों मैं यहाँ पे आप लोग को एक animation video दिखा रहा हूँ, आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे प्ले करता हूँ इस video को और आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने इंस्टाग्राम को सेट किया, ट्विटर को सेट किया है और फेसबुक को भी सेट करके रखा है। तो अगर आप भी कुछ इस तरीके से सोशल मीडिया का animation video create करना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों बस आज के लिए इस video में इतना ही था और आपको ये भी बताना है कि ये जो video आप लोगों को कैसा लगा। अगर आपको video अच्छा लगा हो तो video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आपको ऑल पे सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों दोबारा मिलता हूँ इसी तरह के इंटरेस्टिंग और यूजफुल video के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।